सभी को नमस्कार। मैं आनंद राजाध्यक्ष अपने YouTube channel Sun Mere Hindu Re में आपका मनपूर्वक स्वागत करता हूँ। अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और आपको अगर मन से पसंद आया है और आपको लगता है कि इस वीडियो का दूसरों के लिए भी उपयोग होगा तो शेयर बटन वही है, उसे कृपया शेयर भी दबाइए, दूसरे लोगों के पास ले जाइएगा। चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। तो अभी फ़िलहाल जो रावी वाटर ट्रीटी पर, इंडस वाटर ट्रीटी जिसे कहते हैं, तो उसको लेकर जो हल्ला मचा है और ये कहा जाता है कि भारत ने रावी नदी का जो लाहौर के बिल्कुल करीब से जाती थी उसका पानी रोक दिया है और उसका पानी का, उसका पानी भारत ही इस्तेमाल करेगा, पाकिस्तान को वो नहीं मिलेगा। ये पहले से मतलब वहाँ आज तक हमने वो पानी लिया नहीं था, मतलब पानी का कोई यूज़ नहीं किया था, लेकिन उस पानी पर से भारत ने हक छोड़ा नहीं था, तो बस अभी वो हक जमाया है। ठीक है, ये कोई नहीं कह सकेगा कि भाई चूंकि हमने वो लिया नहीं था तो पाकिस्तान यूज़ करता था तो उससे उसका हक हो गया, नहीं होता। बाकी उस पूरे वाटर ट्रीटी को लेकर बहुत सारी बातें बहुत सारे बड़े-बड़े लोगों ने कही है और बहुत डिटेल में कही है। आधे आधे एक या एक एक घंटे के वीडियो है तो मैं उस पर समय बर्बाद नहीं करूंगा। मैं आपको कहूंगा कि उनके वीडियोस देखें। यहाँ इस वीडियो में जो मैं विषय रख रहा हूँ वो विषय किसी ने नहीं रखा और मैं सोचता हूँ कि आपको ये विषय जानना चाहिए। मुद्दा ये है कि पाकिस्तान ने, जैसे पाकिस्तान 14 अगस्त, वो 14 अगस्त को हुए, 14 अगस्त 1947 को जैसे उनका देश पैदा हुआ, ठीक, भारत से काट कर, तो उन्होंने 22 अक्टूबर, हार्डली दो मंथ, दो महीने बीते थे, 22 अक्टूबर को उन्होंने कश्मीर पर हमला कर दिया और श्रीनगर के बिल्कुल करीब आ चुके थे। ठीक, वो स्ट्रगल का भी काफ़ी ब्यौरा मौजूद है, मैं उस पर भी पूरा अभी जाने वाला नहीं हूँ, कई सारे डिटेल में किस्से मौजूद है उसके। बात यह थी कि सरदार पटेल ने जिस तरह से वो कश्मीर को बचा लिया, जवाहरलाल नेहरू से ऑर्डर्स ले लिए वगैरह वगैरह, वो सब हम सबको पता है। यहाँ बात ये थी पाकिस्तान को क्या चाहिए था। श्रीनगर में महाराजा हरि सिंह को, इस बात को इस ढंग से सोचिए, पूरा कश्मीर चाहिए था? नहीं। हमको क्या चाहिए था? हमने महाराजा हरि सिंह से विलय के कागजात पर हस्ताक्षर कर लिए तो भारत का, महाराजा हरि सिंह ने भारत को, भारत में जम्मू कश्मीर का विलय कर लिया, जम्मू कश्मीर, गिलगित बाल्टिस्तान वगैरह उसका विलय कर लिया और हम जब वो हमारा अभिन्न अंग बन गया। अगर पाकिस्तान महाराजा हरि सिंह को कैप्चर करके कब्जे में लेकर श्रीनगर पे कैप्चर कर सकते थे तभी, होने को था लगभग, बच गए हम। अब बच गए तो कैसे बच गए, कब तक, कहाँ तक बच गए, यही मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। अगर वो कैप्चर करके उनका सिग्नेचर लेते तो जम्मू कश्मीर, गिलगित बाल्टिस्तान, लद्दाख वगैरह वो सब उनका हो जाता ऑफिशियली। चचा तो वैसे भी नहीं जाने वाले थे, वो भी धकेलना पड़ा उनको पटेल को, तो यहाँ तो बिल्कुल ना जाते। अरे नहीं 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 नहीं, मतलब जो हमला करके लिया था वो भी वापस हम युद्ध करके लेने को, क्योंकि पाकिस्तान की तो उस वक्त कोई औकात नहीं थी, आराम से ले सकते थे, लेकिन वो भी ना करके उन्होंने लटका दिया। मुझे तो पता नहीं है कि क्या वो हरि सिंह के साइन करने का भी, मतलब क्या वो पाकिस्तानी सेना हरि सिंह घुसकर पैलेस में घुसकर हरि सिंह को पकड़कर उनका सिग्नेचर होने की देर इंतजार कर रहे थे या नहीं, मुझे मालूम नहीं है। वो आदमी के लिए तो कुछ भी पॉसिबल है, उनको मैं देशभक्त मानता ही नहीं। एक्सीडेंट था, एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, मतलब एक्सीडेंटल हिंदू थे नहीं, देश के साथ हुआ एक्सीडेंट था। चलिए आगे बढ़ते। तो बात यहाँ ये है कि अगर उस एरिया पर पाकिस्तान का आधिपत्य हो जाता ऑफिशियली तो क्या होता, ये सारी नदियाँ जो है ना उनके कब्जे में हो जाती, सारी नदियाँ, सारी नदियों के सारे पानी पर उनका कब्जा हो जाता। हमारे साथ वो क्या करते? चलिए मैं आपको उदाहरण देता हूँ। आपने आ, ये चित्र को तो आप जानते होंगे, ये जौहर है, और ये चित्र को भी आपको पता होगा, ये साका होता है। मतलब किले की घेराबंदी करके अंदर के लोगों को उनका राशन पानी दोनों खत्म हो जाए, खत्म होने को आए तो फिर अंतिम प्रयास करके पुरुष जो थे वो रणवेश पहनकर साका के लिए निकलते थे और स्त्रियाँ किले के अंदर अग्निकुंड भक्षण कर, अग्निकाष्ठ भक्षण करके जौहर करती थी। क्यों करती थी सब जानते हैं, ठीक है। तो ये हमारे साथ क्या करते? उन नदियों का पानी भारत को कहाँ कहाँ तक पोषित करता है, जरा देखिए मैप पर, थोड़ा सा एक्सरसाइज कीजिएगा, आपको समझ में आएगा। गांधी जो मुगलिस्तान इन्हें देने को तैयार थे, शायद इन नदियों का पानी रोकने के बाद इनके हाथ में ऐसे ही आ जाता। पानी सोख कर, पानी रोक कर, पानी सोख कर। और फिर हमारे साथ क्या होता? आप तो जानते हैं। मैंने बस ये इसलिए बताया क्योंकि कई लोगों को छाती में दूध उतर आने लगा है कि ये बहुत अमानवीय कार्य हुआ वगैरह वगैरह। नहीं, इनका इतिहास देखिए। उतना ही मुझे कहना है। आज भी कि सोच कतई अलग नहीं है। आज भी यही करेंगे। आपको पता है मतलब ये समझो खिलजी के समय की बात नहीं थी। औरंगज़ेब के समय भी किलों को इसी तरह घेराबंदी की जाती थी। ठीक है। यहाँ तक कि सिखों के जो एक वीर थे, बंदा सिंह बहादुर, गुरदासपुर नंगल में उनकी जब, उनको जब मारा गया, वहाँ भी उनके टुकड़े की घेराबंदी ही कर दी गई थी। और फिर उनको किस बुरी तरह से मारा गया था वो तो आप नेट पे पढ़ सकते हैं। यहाँ बताने का कोई तुक नहीं है। लेकिन ये जो जहाँ एक अक्षर भी नहीं बदलता ना, वहाँ ये इतनी सोच भी नहीं बदलती, वो भी वैसी ही है। क्रूरता उस सोच की वैसी ही है। किताब में एक अक्षर नहीं बदलता, सोच की क्रूरता भी नहीं बदलती। आप समझ लीजिए इस बात को। तो पानी रोक के हमने कुछ बुरा नहीं किया है। हमें इस बात में अपने सरकार के साथ खड़े रहना चाहिए और आप रहेंगे ऐसी आशा है। ये वीडियो आपको पसंद आया होगा ऐसा मैं, ऐसी मैं आशा करता हूँ। स्नेह बनाए रखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। लोगों तक ये बात पहुँचनी आवश्यक है। धन्यवाद। जय हिंद।